इक महल हो सपनों का, इक महल हो सपनों का अपने देश का तेवार होता है, देखो दशेरा और दिवाली में मिठाया बटी है, भुली में रंग और भंग, और संक्राद के दीन मांजा पतंग और चिक्ली या बाद है चिक्ली आने, नाम सुनते ही मैं पागल हो जाता हूँ बादी माँ मैं नाम चिक्ली माँ माय चिक्ली में जू को रेण रेजिर हे ता चिकी या रेण ऐन स्बड़िए जू काल र्दाए बादी माँ की बिलाँ तो ओ comments भाभू जी तो और बादी में और अबहूँ इंचों में तो ऑभकी जूताए यह कोपी है कॉपी पतंग है क्यों आइसा तुम कहते हैं Tomorrow नाइब बाभी जो क्या चड़ादा नहीं जा एक है भैकते हैं भी तरुद्ट एक हमे देुटन से, कहसी भाही से, नाना वठी के पतन काटेव, किसमारे का शुटन मुटत जोUL cohort है, आपन है यह यह डिला है यह क्या करें है? चाहिए के एक तयारिया. क्या बगाईakte कहा बगाईक? यह तekt बनाने के लिए आपको पता है ना कि काजु की चिकी गोड में नहीं बनती हाँ निलो दीपी पता है इसलिए चीनी भी ले आई देखो भारती मुझे बनाना नहीं आता तुम्हें आप आओ तो बला दो लेकिने को बिगड़ना जाए हाँ रश्मी भाभी ठीक करिये अगर चिक ठीक नहीं बन काजु है ट्राइटूर्स वाले ने कहा कि टुकडा काजु चिकी बनाने के लिए बेस्ट होते हैं और बच्चों को भी काजु बहुत पसंद है ना इसलिए ले ले आई हूं जानकर अच्छा लगा कि आप बच्चों के लिए ले लाई है भर आँखों में सपने इस घर में है हम सपनों की वो दुनिया सच करने आए है मैं घर के आंगन में कुछ सपने वोए है कुछ मुर्जाए कुछ पाए कुछ पा कर खोए है ने मौसं के रंग में हम पिर से आएंगे एक महल नया हम तो मिलकर बनाएंगे एक महल हो सपनों का एक महल हो सपनों का भर आँखों में सपने इस घर में आए है हम सपनों की वो दुनिया सच करने आये है नए घर के आंगन में कुछ सपने बोई है कुछ मुर्जाए कुछ पाए कुछ पाए माभी ज़रा ये तील चकर देखिए बड़ और गुने है महाराश तोड़ बुर लेगा में अच्छ नहीं बनेगे ये तील के लड़ बनाना भी आसान काम नहीं गुड की चासली जरा सी एकच्छ रह गई ना तो चबा नहीं पाएंगे और ज्यादा पग गई तो ड़ तूट जाएंगे मगर लड़ नहीं तूट जाएंगे एक भार तो माराश बास माराश बास कहानी कहने के लिए मत बैठ जाना फिर सारे काम बाकी है तुम्हें तो कोई टॉपिक चाहिए हो कई शुरू माजी मुझे तो डाटिया ही मत मैं तो कबसे कह रहा हूं कि आप सब जाएंगे अजिए एकेला बना लूँगा अईसा कुछ काम निकला तो गंगा को बुला लूँगा ताकि तुम उसके साद जगडा करो जाएंगे चाहिए जाएंगे और बरतन दोने में हकते लग जाएंगे क्या वादी आप भी मैं तो सिर्फ माराश बास माराश बास और हाथ चलो, काम करो मा, मुझे इस वक्त पारो भभी की याद आ रही है हाँ बुया होती तो कितना मज़ा आता है वो भी हमें याद करती है सोनल भी तो नहीं है याद है हाँ, वो दोनर जब यहाँ थी न तो इस घर की रहनक ही कुछ अग थी सोनल को खाने का शौक और बारो भभी को जशन मनाने का पस गर में कोई छोटी सी बात नहीं हुई और गर में पार्टी शुरू माजी आपको याद है याद एक पार्टी में सोनल ने पनी पसंद की चीज़ इतनी खाली थी कि अहां कि बाद में उसे बदज्मिय हो गई थी सारी रांग कमरे में ठेलती रही खुद तो परिशन हुई लेकिन हमें भी सारी राच जगाया मैं सुरी बात थी बुरा मत माना लेकिन इतने साल हमने इस घर में इकठे गुजारे है सुख में दुख में एक दुसरे का साथ दिया है चाहते हुए भी हम उसे बुरा नहीं सकते नहीं नहीं बापी, मैं बुरा नहीं मान रही हूँ मैं तो सिर्फ ये सोच रही थी कि सुनल कैसी होगी बिल्कुल एक बच्ची जैसी भूली, नादान भी क्या कर रही है तो काम में दिए जिए लाइन कितने ही टेडि मेरी हो रही है ये ठीक तो है क्या ठीक है? ये तुकडा साही है तो क्या? फुटपatti से लाइन बनाओ फुटपatti से लाइन बनाने की ज़रोत नहीं अनुभाव चाही है लाइए लो, मुझे नहीं सुनी है तुभावी कित-कित लो भावी हम मक्य किचिकी बनाते है मक्य किचिकी? पहले बार सुन रही हूं अरे वो कैसे बनती है बटा? जैसे ये सब चिकी बनती है माजी तुम्हें बनाने आती है? फिर थीक है थोड़ी सी बना लेना बेटा अच्छा बाज़ हाँ, हमें भी नहीं वराइटी खाने मिलेगी पलवी बेटा, एक बात पूछो तुम यहां खुछ तो होना जी माजी आप लोगों से इतना अपना पंद मिला है और वह तो जने दोना पलवी इस खुशी के माहूल में कहां वो सब बाते छेड रही है यह बात अपने सोलाने सच कहीं भावी क्या बात है अचकर बहुत सारी ड्यूटी कर रही है बहुत सारी ड्यूटी मतलब मतलब दिन भर ओफिस का काम फिर घर का काम अपर से यह एक्स्ट्रा काम चिकी बनाना घर का काम करना यह को ड्यूटी है और नहीं तो क्या राजू यह सब मैं प्यार से कर रही हूं यह को ड्यूटी थोड़ी नहीं बंदी-बंदाई अगर क्या जरूरत है ठक जाती होगे न तुम दिन भर उफिस का काम करती हो और घर महाराज है दूसरी अउरत है जो उफिस नहीं जाती है राजू प्रीज मुझे मना मत करो मुझे करने दो मुझे करने में बड़ा मजा आता है मैं सच कहरे हूं मुझ पर कोई सबरदस्ती नहीं है राजू इस घर में मैंने बहुत कुछ पाया है बहुत कुछ सीखा है जो प्यार और सनमान तुम लोगों ने मुझे दिया है उसके लिए मैं हमेशा तुम्हारी रोणी रहूंगी यह रोण तो मैं चुका नहीं सकती लेकिन अगर इस घर के लिए कुछ कर सकूं तो मुझे बहुत खुशी होगी अए पलवी तुम तो इमोशनल होगी तुम्ही पता है मैंने तो अपने घरवालों को चिठी तक लिग दी है अच्छा क्या लिखा है कि मैं आप बहुत खुश हूँ मेरी फिक्र ना करें क्या बात है तुम उदास के होगी हाँ, नहीं, कुछ नहीं कहो ना, क्या बात है नहीं, कुछ खासने ऐसे ही सोच रहा था तुम्हें मुझे पर विश्वास नहीं नहीं, ऐसे विश्वास की बात नहीं है बलवी तु बताओ, शायद मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूँ नहीं, तुम कुछ नहीं कर सकती मुझे गवरी याद आ गई बचली साल ना, संकरांती में हुमने बहुत हंगामा किया था सुबह से टरेस पर चड़ गया थे और फिर एक भी पतंग हमसे कटी ना तो फिर जोर जोर से छोटे बच्चों की तरह उचल उचल कर चिलाती काय पोच्छे, काय पोच्छे और चिकी तुमने भी अच्छी बनाई है मगर गवरी जो चिकी बनाती थे ना, पल्लवी तुमें सीखना चीए और यह नो चिकी बनाने के लिए एक दिन वो अरे राजू, यह क्या ले आए? सिख्य, एक एक रूबे के सिख्य है अब लोग ना, एक एक सिख्य में एक सिख्य डालेंगे क्यों? अरे बच्चे चिकी खाएंगे ना और और उनन से सि yatio पाएंगे तो खोशक होड़े ना अरे राजू, नपीछ उख खाएंगे तो सि nac Here, राज की में अगलर शॉषा है तो बै रहा बाच्छारा आख बायो ig這個 में बड़े चीओ एक हो, जा चॉकलेच के जाओ इस्यादी जाओ, ने उखता राओ तिर दिए व कुछ अधिन के आईडिया थैसरे भी कोई है वच्छे तो क्रीप बीकिला थात्या है मुझे तो या आइडिया थुमें से विगस में तुमें से सूजाएं मुछा? कैसा उत्या मत है तो वापस क्यों नहीं ले आते हैं? हाँ, नहीं, लाओंगा अब तो लाना ही पड़ेगा फोरन ले आओ, अभी जाओ और अभी ले आओ नहीं अभी वह है नहीं राना बदर में अभी वह आउट अपस्टेशन गई है जैसे वह वापस आजाएगी मैं उसे ले आओंगा सुनिये, जराइए चखिये तो वाँ, चिकी हाँ, आपके लिए लाइए देखते हैं मुह में पानी आगया वाँ, क्या बड़िया बनाई वाँ बहुत दिनों के बात बनाई हाँ, अब देखिये ना घर में सबको इतना काम होता है इतना काम होता है कि यह सब बनाने के किसी को फुरसरी नहीं मिलती इसलिए चाहते हुए भी नहीं बना सकते यह तो तवहार के दिन हो दे हैं इसलिए मजबूरन बनाना पड़ता है वरना तो बच्चे परिशन करते है 16 आने सच बात कही तुमने इस उमर में बच्चे नहीं खाएगे तो कौन खाएगा हम भी चटकारे ले लेकर खा रहे हैं तो किसने बनाई है? भारती में तुम याद है अनस्वया हम जब छुट्टियों में महाबलेश्व जाया करते थे तो वापस लोटते वक्त भेर सारी चिक्की और फज लाया करते थे हाँ वो सब मैं कैसे बूल सकते हूँ उसे खाते वक्त मुझे शेखर की याद आ गई उसे बहुत बसंद थी ना जी जब भारती से बना रही थी ना तो इसे देखते देखते मुझे भी ये सारी बाते याद आ गई कैसे कैसे छोटे बच्ची की तरह मचलता था वो ये खाने के लिए एक दिन क्या हुआ था पता है आपको क्या है मकर संकरांती का दीन था ठेर सारी चिकी बनी थी तो अपने हिस्से की तो वो खाई गया था लेकिन अभै ये कह रहा था कि मैं मेरे हिस्से की बात में खाऊंगा रहने ने देना ये सुन लिया शेखर ने अभै जड़ासा इधर उदर हुआ कि उसके हिस्से की भी वो खा गया और अभै को जब पता चला ना तो दोनों भाईयों में जो लड़ाई हुई है जो लड़ाई हुई है कि बात मत पूची और वो वो माजी भी इन सब मामलों में कुछ कम नहीं थी थोड़ी सी कम अगर चीकी मिल जाती ना तो हम लोगों की तो शामत आ जाती चिला कर कहती हां खुद के लिए बचा कर रखा है जो जरासी दे दी मुझे अब उनके साथ महस करने की बात मेरे बस में तो थी नहीं इसलिए मैं चुप चाप जाकर थोड़ी और जीकी दे दी उनको अरे जिस में टाकत रहे हमें वीका हमा बचंडल जार विता जाठर में जार जाएस चाहат जाकिन समय चाहिआ मैं आप ऑनके केती एक बाद को थो olarak वैं वे तेरी माने कुछ नहीं प्रिकाया लगता यहां सेनाप यहां सेनाप यहां सेनाप इसमे और इसमें कितना फर्क है तो इस बैरनस रहेगा? एट जे बालेगा लगई पेंगे वो कहा गई? कबकी बुला रही हूँ? अजनी नहीं रहे एए डादी मा शंकरंपनी है डादी मा संकरंठी और अपनेते हैना है तो शंकरंथी मैं मैं काम नहीं कर रहे हूं क्या आप भी कर रही है दादी माझ, तो मुझे बताये । मुझे वॉट कलर कर सहिंग वाट कलर करें ऐसavia शंकरंगी आप मैं बड़ी बड़ी पत Walker's gonna मैं तुम बताती हूँ, हम लोग ये पतंग उँचे से उँचे उडाने की कोशिश करते हैं, है ना, बिल्कुल ठीक, उपर कौन है, उपर कौन है, हमारे पुरुगज, लेकिन उनका और पतंगों का क्या संबंध, देख मैं तो समझाती हूँ, पतंगों पर लिखे संदेश हम उन तक पहुचेंगे, फिर वो पढ़ेंगे, जैसे हम लोग शाद्दा के दिन कववे को खीर पूरी खिलाते हैं, वो उन तक पहुचती है, वैसे ही पतंग के संदे से भी उन तक पहुचेंगे, अच्छा, ये बात तो अब तक मेरे दिमाग में आई नहीं, उसके लिए द दादी मा मैं सबको समझा दूगी कि इस पर हमें संदे से लिखने हैं, उन्सुया को भी समझा ना, उन्हें तो पता ही होगा ना दादी मा, उससे कैसे पता होगा, उसकी माने उसे कुछ सिखाया ही नहीं है पता है, ये क्या समिला है, मुझे बड़ी चीड़ा रही है, मानची, जितना चीड़ेंगी ना, उतना काम और बड़ेगा, इससे अच्छा तो ये होगा, कि हम जल्ली जल्ली निक्टा देगा, हाँ, तुम सच कह रही हो, लेकि उससे नहीं होता ये, मैं बड़े, लेकिन करना तो पड़ेगा न माजी? पता है, करना तो पड़ेगा ही, अगर नहीं किया, तो नजाने सासुमा मेरा क्या हाल करेगी? माजी अब अभी तक अपनी सासो माँ से डरती है अच्छा तपन्ना अब तुमने भी मेरा माजा कुड़ाना शुरू कर दिया नहीं नहीं मैं तो बस आपका मूर ठीक करने की कोशिश कर ले थी अरे मूर को छोड़ा यह देखो यह वाटर कलर से मैं नहीं लिख सकती तुम ही लिख दो नहीं अगर दादी मा को पता चल गया न तो वह बहुत नाराज हो जाएंगी कि अच्छाई काम कीजी ना यह लेजी इस स्केजबेन ले लिजी और उससे लिखना फिर दीजी जली हो जाएंगे मुझा नहीं चाहिए मांजी को पसद नहीं ना द einen ने तो मंगभई है यहा लेकिन अब नहीं चाहिए अब नहीं क्यों क्यों कि वो तो कह रहे थी गर के बने हुए रंगों से, लेकिन हा, तुम्हारी माने तो तुम्हे कुछ सिखाया ही नहीं होगा ना, कहां से लिख सकती अब पंड़ तुम्हे बता, उस जमाने में इसकेश पेंथी, जाने दीजे ना, उनसे तो बात करना ही बेकार है, अब तुम्हे कुछ मदद भी करेगी, इस तरह से कुछ नही हुआ ना, तो तक्रिफ हो जाएगी, अब इतना करती हो फिर भी मुझे बचालिया खानी पड़त अब तुम्हे इसे, क्यों आप? पारो, दादी मा के कहने पर हम ये पतंगों पर अपने पुर्वजों के लिए कुछ संदे से लिक रहे हैं, क्यों? जब ये पतंग उड़कर आकाश में जाएंगी तब हमारे पुर्वज इसे पढ़ेंगे और तब उने तसल्ली हो जाएग छोड़ दीजेए थूमने तो कह दिया ठोड़ दीजेए को जब देगा अभी मैं अभी मैं अमें फिर से लेक्षर नहीं सुनी है आप लूग अपलोग मुझ पर विश्वासी नही है आप लोग देखना मैं दादी मा को ऐसे चुटकी बजा जा लोगी ये तुमारे बास को में सपने इस घर में आए हैं हम सपनों की वो दुनिया सच करने आए है मैं घर के आंगन में कुछ सपने बोए हैं कुछ मुरजाए कुछ पाए कुछ पाकर खोए हैं नए मौसं के रंग में हम फिर से आएंगे एक महल नया हम तो मिलकर बनाएंगे एक महल हो सपनों का एक महल हो सपनों का